हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ashish MotoHub में। आज हम बात करने वाले Tata Punch के बारे में, जो अपने सेगमेंट की माइक्रो एसयूवी है। 5 स्टार की सेफ्टी रेटिंग इसको मिल चुकी है एंड इस सेगमेंट में सिर्फ दो ही गाड़ी आती हैं, Tata Punch और हुंडई की एक्सटर। अगर इसके प्राइसिंग की बात की जाए तो 6 लाख रुपए एक्स शोरूम से इसका बेस वेरिएंट स्टार्ट होता है और टॉप जाता है दस लाख दस हज़ार एक्स शोरूम तक। इसमें चार वेरिएंट्स आते हैं, प्योर, एडवेंचर, एकम्प्लिश्ड और क्रिएटिव। और अभी आप देख रहे हैं इसके सेकंड बेस एडवेंचर वेरिएंट को सीएनजी के साथ में है। अगर इसके प्राइसिंग की बात की जाए तो सात लाख पचासी हज़ार एक्स शोरूम और लगभग आठ लाख बानवे हज़ार रुपये की आपको ये ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाली है। तो इतने पैसों में क्या कुछ मिलेगा इस गाड़ी के अंदर, आज उसी के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके कलर ऑप्शन की। तो ये एडवेंचर वेरिएंट है, यहाँ पे आपको चार कलर ऑप्शन मिलेंगे, व्हाइट, ग्रे, ऑरेंज और ट्रॉपिकल मिस्ट। अगर इसके ऊपर के वेरिएंट्स में जाएंगे तो वहाँ पे भी और कलर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। बाकी ये कैमो एडिशन के अंदर भी आती है। प्योर एडवेंचर में आपको रिदम पैक और एकम्प्लिश्ड वेरिएंट के अंदर आपको डेजल पैक देखने को मिलता है, जिसमें आपको टच इंफोटेनमेंट सिस्टम वगैरह ऐड हो जाते हैं। आप चलिए बात करते हैं इसके ट्रांसमिशन की। तो आप इसको मैनुअल के अलावा ऑटोमेटिक के साथ ले सकते हैं। इंजन आपको मिलेगा सिर्फ एक 1.2 लीटर का रेवेट्रॉन पेट्रोल इंजन, जिसके अंदर आपको पचासी बी एच पी और एक सौ तेरह एन एम का टॉर्क मिलता है। अगर आप सी एन जी लेंगे तो वहाँ पे आपको बहत्तर बी एच पी और लगभग एक सौ तीन एन एम का टॉर्क मिलता है। माइलेज की बात करें तो छब्बीस से सत्ताईस निकाल देती है सी एन जी में। ऐसे कुछ आपको रिमोट की मिलेगी lock lock follow me headlamps के बटन, और पीछे आपको टाटा की ब्रांडिंग यहाँ पे आपको फ्लिप की दी जा रही है। एंड जो दूसरी वाली की है वो आपको नॉर्मल सी मिलेगी, उसमें कोई बटन नहीं मिलते हैं। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर से, फिर चलेंगे इसके इंटीरियर में। तो फ्रंट प्रोफाइल से स्टार्ट करते हैं। तो सेंटर में आपको टाटा की ब्रांडिंग, टाटा का लोगो देखने को मिल जाता है। जो इसकी ग्रिल है आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में मिलती है, पूरी क्लोज रहती है, कोई क्रोम ट्रीटमेंट नहीं दिया गया एडवेंचर में। यहाँ पे आपको अंदर हॉर्न की प्लेसमेंट मिलेगी, कटआउट दिया गया है ट्राई एरो पैटर्न के अंदर। यहाँ पे ऊपर आपको मिलती है पार्किंग लाइट, बगल में आपको टायर इंडिकेटर की प्लेसमेंट, नीचे आपको हेलोजन हेडलैम्प्स दिए जा रहे हैं इसके एडवेंचर वेरिएंट के अंदर। कोई फॉग लैम्प्स नहीं मिलते, आप इसमें बाद में इंस्टॉल करवा सकते हैं शोरूम से या बाहर से। जब सामने बैठ के देखेंगे तो ऐसा कुछ आपको पूरा फ्रंट फेसिया नजर आएगा। जो गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस है वन एटी सेवन, एक सौ सत्तासी मिलीमीटर्स का। एंड बोनट की बात की जाए तो काफ़ी बड़े आपको फ्लैट सा देखने को मिलेगा। ऊपर आपको डुअल वाइपर विद वॉशर का सेटअप। अगर रूफ की बात की जाए तो पीछे मिलता है आपको पावर एंटीना। विंडशील्ड पे देखेंगे तो आपको सीएनजी का स्टिकर जरूर देखने को मिल जाएगा, बिकॉज सीएनजी वेरिएंट है। अब आ जाते हैं इसके साइड प्रोफाइल की तरफ। तो साइड से भी देख लीजिए, लगेगा ही नहीं आपको कि ये इसका सेकंड बेस वेरिएंट है, बिकॉज यहाँ पे जो व्हील कवर्स हैं आपको ब्लैक फिनिश में दिए जा रहे हैं, दूर से देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। अड़तीस सौ सत्ताईस एम एम लेंथ है, सत्रह सौ बयालीस एम एम इसकी विड्थ है। यहाँ पे आपको पंद्रह इंच के स्टील व्हील मिलते हैं व्हील कवर्स के साथ में। टाटा की ब्रांडिंग यहाँ पे दी जा रही है। एंड व्हील कवर्स देख लीजिए ब्लैक कलर के हैं, जो कि देखने में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। टॉप में जाएंगे तो वहाँ पे आपको सोलह इंच के एलॉयज मिलते हैं। अगर टायर सेक्शन की बात की जाए तो one eighty five seventy R fifteen का पूरा टायर सेक्शन देखने को मिल जाएगा। बेस के ऊपर आपको क्लैडिंग वगैरह मिलती है। अब बात करते हैं इसके मिरर्स की, जो बॉडी कलर मिलेंगे एंड ये इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल हैं। गाड़ी के अंदर बैठ के आराम से आप इनको एडजस्ट कर पाओगे। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट आपको यहीं पे देखने को मिल जाती है। जो व्हील बेस रखा गया है वो चौबीस सौ पैंतालीस एम एम का है। नीचे डोर्स पे ब्लैक फिनिश में क्लैडिंग दी गई है। ये इसके बॉडी कलर डोर हैंडल्स।
एंड इसका जो फ्रंट डैशबोर्ड है ऐसा कुछ आपको मिलता है डुअल टोन कलर में। 5 स्टार की सेफ्टी रेटिंग है, तो आप गाड़ी के अंदर बैठोगे तो आपको फील भी होगी। टू का ऑडियो सिस्टम यहाँ पे दिया जाता है। बी पिलर आपको मिलेगा मैट ब्लैक फिनिश में, रूप में आपको दिखा चुका हूँ। पीछे मिलता है आपको पावर एंटीना। रियर में ड्रम और फ्रंट व्हील्स में आपको डिस्क ब्रेक ऑफर की जाती हैं। अब आ जाते हैं इसके रियर प्रोफाइल की तरफ। तो पर्सनली मुझे फ्रंट से ज़्यादा अच्छी लगती है, रियर से उतनी अच्छी नहीं लगती है देखने में। एंड एक एक चीज़ के बारे में बात करेंगे क्या कुछ आपको मिलता है रियर प्रोफाइल में। तो यहाँ पे आपको मिलेगा फ्यूल फिलर कैप, यहाँ से डलवाएंगे पेट्रोल, 37 की कैपेसिटी मिलती है। यहाँ पे high stop lamp, power antenna, CNG का स्टिकर, कोई डिफॉगर नहीं मिलेगा। टाटा की ब्रांडिंग है। यहाँ पे आपको पंच की बैजिंग देखने को मिल जाती है। नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आई सी एन जी की बैजिंग, यहाँ पे आपको रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट, दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स, यहाँ पे रिफ्लेक्टर्स, और नीचे देखेंगे तो स्पेयर व्हील आपको यहाँ पे मिलता है सीएनजी के अंदर। हेलोजन में आपको टेल लैंप्स मिलेंगे, टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट उसी में मिलती है। अब चलिए बूट ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं पूरा बूट स्पेस। तो टाटा की सीएनजी कार्स का एक खास चीज़ क्या है कि आपको लगेगा ही नहीं कि इसके अंदर सीएनजी लगी भी है, बिकॉज यहाँ पे आपको 30-30 लीटर के दो सीएनजी टैंक मिलेंगे। ऊपर आपको यहाँ पे बूट लाइट मिल जाती है। ये देखिए यहाँ पे आपको दो सीएनजी टैंक मिलते हैं, जिसकी वजह से स्पेस भी आपको काफ़ी बढ़िया से मिल जाता है। ऊपर आपको दी जा रही है पार्सल ट्रे एंड इन लीवर के थ्रू इन सीट्स को फोल्ड कर पाएंगे, फैब्रिक की सीट्स रहती हैं। अगर स्पेस की बात की जाए तो पेट्रोल लेंगे तो तीन सौ छाछठ और सीएनजी में आपको 210 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। आप चलते हैं इसके रियर कैबिन की तरफ, वहां पे बैठ के एक एक चीज़ को कवर करते हैं। तो ये इसके डोर हैंडल जो कि आपको मिलेंगे सी पिलर पे, एंड इसका door trim dual tone colour में देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये इसका डोर ओपनर, पाउंडो के कंट्रोल्स, नीचे स्पीकर की प्लेसमेंट, बॉटल होल्डर, और इसके डोर्स जो है 90 डिग्री ओपन हो जाते हैं। रियर कैबिन में इतना कुछ लेग रूम, हेडरूम है। पीछे आपको मिलते हैं दो दो हेडरेस्ट, फैब्रिक की सीट्स रहेंगी एंड पूरा स्पेस आप देख लीजिए। अब चलिए अंदर बैठ देखते हैं। तो अंदर बैठने के बाद देखेंगे इतना कुछ नी रूम, लेग रूम आपको मिलता है। अंडर थाई सपोर्ट भी आपको ठीक ठाक दिया जा रहा है। अगर सेंटर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको कोई एसी वेंट्स नहीं मिलेंगे, कुछ स्पेस है। ये अंदर का पूरा इंटीरियर, ऊपर आपको ग्रैब हैंडल, दो दो हेडरेस्ट जो कि फिक्स्ड रहते हैं। फ्रंट डैशबोर्ड की बात करें तो ऐसा कुछ आपको मिलता है डुअल टोन कलर में। और अभी आप देख रहे हैं इसके मैनुअल ट्रांसमिशन को। आप इसको ऑटोमेटिक में भी ले पाएंगे, लेकिन आपको उसके लिए पेट्रोल लेना पड़ेगा। आप चलते हैं इसके फ्रंट ड्राइवर सीट पे, वहाँ पे बैठ के एक एक चीज़ को कवर करेंगे। तो ये इसके डोर हैंडल्स, डोर ट्रिम की बात की जाए तो सेम आपको डुअल टोन कलर में देखने को मिलता है। ये इसका डोर ओपनर, पाउंडो के कंट्रोल्स, यहाँ पे ओ आर बी एम के कंट्रोल्स, नीचे स्पीकर की प्लेसमेंट, बॉटल होल्डर और अम्ब्रेला होल्डर भी मिलता है Tata Punch के अंदर। फ्रंट कैबिन में इतना कुछ लेग रूम, हेडरूम, आगे वाले जो हेडरेस्ट हैं उनको आप एडजस्ट कर पाओगे। ये इसका फ्रंट डैशबोर्ड देख लीजिए। और ऐसी रहती हैं फैब्रिक की सीट्स, कोई हाइट एडजस्टमेंट नहीं है, यहाँ से रिक्लाइन कर सकते हैं। नीचे आपको fuel cap opener, manual A B C pedals, यहाँ से आप अपना बोनट खोल सकते हैं। यहाँ पे कुछ स्पेस, सी एन जी का बटन, ये इसके ए सी के वेंट्स। अब चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के सारे फीचर्स कवर करेंगे। तो फ्रंट ड्राइवर सीट पर बैठने के बाद ऐसा कुछ आपको फील आने वाला है। चलिए गाड़ी का इग्निशन ऑन कर लेते हैं। तो यहाँ पे मिलती है आपको फ्लिप की। एकम्प्लिस में जाएंगे तो वहाँ पे आपको engine start and stop button देखने को मिल जाएगा।
क्लस्टर की बात की जाए तो फुली डिजिटल क्लस्टर आपको मिलेगा। लेफ्ट आपको मिलता है आरपीएम मीटर, राइट साइड आपको सीएनजी और पेट्रोल का अलग अलग फ्यूल गेज, बीच में आपको एमआईडी दी जा रही है जिसके अंदर आपको स्पीडोमीटर देखने को मिल जाता है। सारी चेक लाइट्स यहाँ पे दी गई हैं और इसके थ्रू आप अपनी एमआईडी को कंट्रोल कर पाते हो, trip A trip B odometer. बाकी इस वाले लीवर से आप ऊपर टाइम वगैरह को सेट कर पाएंगे। ये तो हो गई क्लस्टर की बात। अब बात करते हैं इसके स्टीयरिंग की, जो आपको मिलता है डीकट शेप में। काफ़ी बढ़िया आपको टाटा की ब्रांडिंग, यहाँ पे साइड में मल्टीमीडिया के कंट्रोल्स, कॉल के कंट्रोल्स, यहाँ पे वाइपर के कंट्रोल्स और इधर आपको हेडलैम्प के कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको लीवर दिया गया नीचे, जिसके थ्रू आप अपनी स्टीयरिंग को टिल्ट ऊपर नीचे एडजस्ट कर पाओगे। सेंटर कंसोल की बात की जाए तो यहाँ पे आपको टू का ऑडियो सिस्टम दिया जा रहा है, फोर स्पीकर्स मिलेंगे, ये सारे बटन यहाँ पे दिए गए हैं। ब्लूटूथ आप इसमें चला सकते हैं। नीचे आपको हैजर्ड का स्विच दिया जा रहा है। ये इसके एसी के वेंट्स, ये सारे कंट्रोल्स, यहाँ पे मैनुअल एसी के कंट्रोल्स, बारह वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट, यूएसबी पोर्ट, यहाँ पे अच्छा खासा स्पेस। ये इसका फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन। अगर बगल में देखेंगे तो मैनुअल हैंड ब्रेक, दो कप होल्डर। ग्लव बॉक्स की बात की जाए तो यहाँ पे भी आपको अच्छा खासा स्पेस देखने को मिल जाएगा। तो ये था पूरा फ्रंट डैशबोर्ड। ऊपर की बात करें तो मैनुअल डे नाइट आई में इधर आपको कोई मिरर नहीं मिलेगा। अगर कोडा वेबसाइट की बात की जाए तो यहाँ पे जरूर मिलता है। ये लाइट के कंट्रोल्स, माइक की प्लेसमेंट। ये तो गए पूरे इंटीरियर की बात। अब चलिए गाड़ी को ऑफ करते हैं, बात करते हैं इसके सेफ्टी फीचर्स और प्राइस मैंने आपको वीडियो को स्टार्टिंग में ही बताया था। तो इसमें आपको ABS with EBD, brake assist, centre locking, power door locks, child safety locks, engine immobiliser, crash sensor, speed sensing, auto door lock, impact sensing, auto door unlock और यहाँ पे आपको दिए जा रहे हैं दो एयरबैग्स। प्राइस मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था, एडवेंचर वेरिएंट है सीएनजी के साथ में सात लाख पचासी हज़ार एक्स शोरूम और लगभग आठ लाख बानवे हज़ार रुपये की आपको ये ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाली है। तो ये थी Tata Punch adventure variant. कैसा लगा आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। And special thanks to SRM Motors Kanpur Lucknow, जिन्होंने मुझे इसे कवर करने का मौका दिया। तो deal any Tata cars, visit this room. अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।